क्या चीज? Electric charge and field, first chapter तुम्हारा, ठीक है ना। हाँ डाइपोल इसी में है ना, हाँ ठीक है। चार्जेस एंड फील्ड्स, वो तो सारा डाइपोल वाइपोल सब इसी में आ जाएगा ना। तो Electric Charges शुरुआत कहाँ से होती है? कूलम्स लॉ, ठीक है ना। बेसिक बेसिक सी बातें करते हुए चलेंगे, थोड़ा सा रफ्तार में भी चलेंगे, ठीक है ना, ध्यान रखना, रिस्पॉन्ड करते हुए, दिख रहा है, ठीक है। कूलम्स लॉ, कूलम्स लॉ क्या था? देखो यार सिंपल सी बात, दो चार्जेस हैं, एक दूसरे पे फोर्स लगाते हैं, कितना फोर्स लगाते हैं? K Q one Q two by, यही क्या था हमारे पास कूलम्स लॉ। इसका वेक्टर फॉर्म किस तरह से लिख रहे थे? F is equal to K Q one Q two by R two minus R one mod Q bracket में R two minus R one. ये क्या था इनका वेक्टर फॉर्म, ठीक है ना, क्योंकि वेक्टर फॉर्म से भी जनरली आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन जनरली हमारे क्वेश्चन जो आएंगे यहाँ से आएंगे। आप सपोज that हमारे पास तीन चार्जेस दिए गए हैं, एक दो तीन, ठीक है ना। एक चीज हमेशा ध्यान रखनी, चाहे वो फोर्स दिया हो चाहे फील्ड दिया हो, हमें एक चीज ध्यान रखनी है कि वो दोनों सवाल चाहे फील्ड के हो चाहे फोर्स के हो, हमेशा वेक्टर से सॉल्व करना है। और पोटेंशियल में क्या चीज आसान होती है? स्केलर, क्योंकि पोटेंशियल स्केलर है तो सॉल्व करने में आसान होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि वेक्टोरली सॉल्व करना। Suppose that plus Q plus Q plus two Q, किसी एक चार्ज पे फोर्स पूछ दिया गया, तो डिपेंड करता है कि हमारे पास कौन से चार्ज पूछा गया। सपोज इस प्लस टू क्यू पूछ दिया गया, ठीक है, तो इस क्यू की वजह से इस तरफ, इस क्यू की वजह से इस तरफ। सिंपल। एंगल्स का हमेशा ध्यान रखना है, अगर टोटल करना है तो क्या कर देंगे, F net is equal to, दो फोर्स है अगर, F one square plus F two square plus two F one F two cos theta, resultant निकालने के लिए, है ना, सिंपल। फिर हमने फोर्स से, अब सपोज दो चार्जेस सेम सेम है, plus Q plus two Q, attract करेंगे रिपेल करेंगे, रिपेल करेंगे, simple. Plus Q minus two Q, attract repel, attract, बहुत बढ़िया, ठीक। तो ये चीज ध्यान रखनी कि फोर्स की डायरेक्शन क्या है, तो हमेशा क्योंकि मैग्नीट्यूड के साथ में हमें डायरेक्शन बहुत जरूरी होती है। दूसरी चीज क्या आती है हमारे पास, electric field. Electric field, electric field की शुरुआत कहां से होती है? हमारे पास कोई भी चार्ज है जो भी एक अपने चारों तरफ एक अपना ऑरा जनरेट कर रहा है। फील्ड क्या था हमारे पास, एक तरह का उसका ऑरा, समझते हैं ना हिंदी में जो ऑरा शब्द इस्तेमाल करते हैं कि हमारी बॉडी जो होती है हमारे चारों तरफ एक ऑरा बनाती है। तो इलेक्ट्रिक जो, हाँ वही चीज है, मतलब जहां जहां हम कोई दूसरा चार्ज अगर ला करके रखे तो उस दूसरे चार्ज को भी इस चार्ज का फील्ड मतलब महसूस हो, उसमें फोर्स लगे। तो क्या था हमारे पास, इलेक्ट्रिक फील्ड। इसका मैग्नीट्यूड हम किस तरह से लिख रहे थे, E is equal to F by Q, basic formula, E is equal to F by Q, force per unit of charges, electric field, simple. अच्छा, एक बात जो बहुत इंपॉर्टेंट थी कि electric field is equal to F by Q और F is equal to Q E है, तो एक ही चीज मैथमेटिकली, इसमें से फिजिकली अगर हम बात करें तो कौन सा एक्सप्रेशन ज्यादा बेसिक है, पहला वाला दूसरा वाला?
पहला वाला।
दूसरा वाला। क्यों? क्योंकि फोर्स की वजह से फील्ड आता है, फील्ड की वजह से फोर्स आता है, फील्ड की वजह से फोर्स आता है। जब तक फील्ड नहीं होगा तब फोर्स कहां से आएगा, समझ रहे हैं ना? तो लगते दोनों मैथमेटिकली सेम एक्सप्रेशन है, बट वास्तविकता में जो नीचे वाला एक्सप्रेशन है वो ज्यादा बेसिक एक्सप्रेशन है। तो पहले फील्ड होगा तब फोर्स होगा। अंतर समझ पा रहे हो ना दोनों में? पहले चार्ज रखा, उसके चारों तरफ फील्ड जनरेट हो गया, फिर वहां पे क्या आ गया, फोर्स आ गया। फिर हमने electric field due to a point charge देखा, electric field due to a point charge, due to a point charge क्या होता है? Electric field due to point charge formula simple, ये क्यू चार्ज आर दूरी पे E is equal to K Q by R square, ठीक है। फील्ड की डायरेक्शन हमें पता होती है, अगर इस ये चार्ज पॉजिटिव है तो अवे फ्रॉम इट, एंड अगर निगेटिव होता तो टुवर्ड्स इट, है ना, ध्यान रखने वाली चीज। Okay, plus Q minus Q, electric field हमारे पास आ गया। फिर हमने electric field due to different different systems देखा था, याद है? डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम स्टार्टिंग में कहां से करते हैं? रॉड से, रॉड से, रॉड से, है ना। रॉड हमारे पास थी, फाइनाइट लेंथ की रॉड थी, उस फाइनाइट लेंथ की रॉड की वजह से हमने इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला था। साफ कर दे, नोट करना है, नोट कर, नोट कर लो, नोट कर लो, नोट कर लो, नोट कर लो। देखो यार, साथ में प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, प्रैक्टिस नहीं करोगे तो मजा नहीं आएगी। इधर इधर किसके बैठे, थोड़े सी हो गया, थोड़ी रफ्तार में चलेंगे, ठीक है। अगली चीज क्या थी हमारे पास? एप्लीकेशंस, है ना, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम्स की वजह से हमने इलेक्ट्रिक फील्ड देखे थे, है ना। तो एप्लीकेशंस, पहला हमारे पास सिस्टम क्या था? Rod, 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 finite rod, है ना, फाइनाइट रॉड, ठीक है ना। ये रॉड हमारे पास, चार्ज डेंसिटी लैम्डा, ठीक है ना। सपोज हम आर डिस्टेंस पे बात कर रहे हैं, आर डिस्टेंस पे एक पॉइंट है, डी डिस्टेंस पे पॉइंट है, डी मान लेते हैं। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन हमारे पास क्या था? दो कंपोनेंट आते थे, एक कंपोनेंट आता था, दो कंपोनेंट आते थे, ठीक है, एक हॉरिजॉन्टल वाला और एक वर्टिकल वाला। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट क्या था हमारे पास? टू, टू था या नहीं था? के लैम्डा बाई डी या आर कुछ भी बोल लो, ठीक है, आर बोला डी बोला, साइन थीटा वन प्लस, बहुत बढ़िया। वर्टिकल कंपोनेंट क्या आता था, है ना, के लैम्डा बाई डी तो फिक्स है ना दोनों में, के लैम्डा बाई डी।
शाबाश, ठीक है। तो हमारे पास दो कंपोनेंट आते थे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। अब हमने इस रॉड को डिफरेंट डिफरेंट भागों में तोड़ दिया था। अच्छा, पहली बात थी हमारे पास इनफाइनाइट के लिए, इनफाइनाइट रॉड, इनफाइनाइट के लिए थीटा वन और थीटा टू सेम, मतलब कितना है 90 ना, theta one is equal to theta two is equal to 90 degree, sine 90 sine 90 one two हो गया ये। तो ई हॉरिजॉन्टल क्या आ रहा था हमारे पास, टू के लैम्डा बाई आर या डी जो भी है हमारे पास, सिंपल। और वर्टिकल कंपोनेंट जीरो है ना, क्योंकि cos 90 cos 90 one sorry zero zero खत्म, ठीक है। तो ई वर्टिकल जीरो। फिर हमारे पास आई semi infinite rod, semi infinite. अच्छा प्रूफ याद है इसका? प्रूफ, इसका प्रूफ याद है कैसे करते थे? एलिमेंट लेते थे कहां पर, एक्स पे जाके डीएक्स लेते थे या थीटा पे जाकर के डी थीटा लेते थे, और इसकी मैक्सिमम लिमिट क्या थी, थीटा वन से, है ना, आ, मतलब वो लिमिट पे रखते थे माइनस थीटा टू, ठीक है। तो ये था हमारे पास। फिर डीएक्स की वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते थे, इस डायरेक्शन में आता था, फिर उसको दो कंपोनेंट करते थे, है ना, एक कॉस थीटा वाला एक साइन थीटा वाला, फिर उनको इंटीग्रेट करते थे, हमारे पास आंसर आ जाता था, सिंपल, बहुत बढ़िया। सेमी इनफाइनाइट में थीटा वन और थीटा टू की value, theta one is equal to एक नाइनटी और एक जीरो, है ना। तो कॉस थीटा वन अगर हमारे पास हो गया नाइनटी, तो थीटा टू जीरो डिग्री। तो हमारे पास ई हॉरिजॉन्टल क्या आता है, कॉस नाइनटी सॉरी साइन नाइनटी हमारे पास वन, साइन जीरो जीरो, तो के लैम्डा बाई डी। और E vertical, E vertical sine cos ninety की वैल्यू जीरो और कॉस जीरो की वैल्यू वन, तो क्या आ जाएगा हमारे पास, सिंपल, दोनों सेम आते थे। बट एक कैच इसमें क्या था, बहुत ध्यान देने वाली बात, कि suppose that semi infinite wire है, ठीक है, सेमी इनफाइनाइट वायर है, और सपोज दैट इस डायरेक्शन में सेमी इनफाइनाइट है, इस डायरेक्शन में, ठीक है, और हमें इस पॉइंट पे निकालना है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो अगर इस वाले हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो ये आ रहा था, लेकिन वर्टिकल कंपोनेंट अगर रॉड नीचे है तो वर्टिकल कंपोनेंट ऊपर, और अगर रॉड ऊपर होती तो वर्टिकल कंपोनेंट सिंपल, बहुत बढ़िया। तो ये बात हो गई हमारे पास semi infinite rod, infinite rod, किसी भी तरीके की रॉड हमें दी गई हो हम आसानी से निकाल सकते हैं, सिंपल। अब इसी में सवाल किस किस तरह के बन सकते हैं। सपोज हमारे पास एक ट्राइंगल दिया हुआ है, ठीक सर, वो भी आगे बढ़ता है, ठीक है। हमारे पास एक ट्राइंगल दिया हुआ है, इसकी चार्ज डेंसिटी सब तीनों की लैम्डा है, ठीक है, और मान लो तीनों की यहां से डिस्टेंस हमें पता है, ठीक, और इक्विलेटरल ट्राइंगल है साइड ए का, ठीक, साइड ए है, और ये डिस्टेंस हमने निकाल लेंगे, जैसे हमने याद है उस मैग्नेटिज्म वाले क्वेश्चन में भी कराया था, ठीक है, ये डिस्टेंस निकाल लेंगे कहां से, ट्राइंगल वैंगल बना के, इसमें वो तुम्हारा पाइथागोरस थ्योरम लगा करके ये डिस्टेंस निकाल लेते हैं। और ये एंगल कितना आया था हमारे पास याद है, थर्टी डिग्री के आसपास आया था, याद है थर्टी डिग्री आया था, थर्टी डिग्री ये एंगल्स आए थे। तो सिंपली कॉस थीटा वन और कॉस थीटा टू रखेंगे, सबकी वैल्यूज निकालेंगे, आंसर कितना आएगा इसमें, क्या अच्छा एक्सपेक्ट क्या करते हो, क्या आंसर आएगा? याद रखने की बात ही नहीं, कॉमन सेंस का सवाल। एक बात सोचो, ये मैग्ने-, ये मैग्नेटिक फील्ड की तरह है या कुछ अलग है? ये मैग्नेटिक फील्ड अन-, अ-, अलग था, उसमें क्या था, हम हाथ घुमा रहे थे, हमें डायरेक्शन मिल जा रही थी, बट वास्तविकता में ये मैग्नेटिक फील्ड से अलग है। ये इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड में सोचो इस वाले वायर की वजह से डायरेक्शन किधर आएगी, इधर की तरफ कुछ कुछ है ना, इस वाले वायर की वजह से इधर की तरफ कुछ कुछ, और इस वाले वायर की वजह से इधर की तरफ कुछ। तो ऑलमोस्ट निकाला जाए इनका इक्विवेलेंट तो क्या आएगा, जीरो जीरो शायद आना चाहिए। एक ये है, एक ये है, एक ये है, तो इसका रिजल्टेंट इधर कहीं आएगा तो ये, ये शायद कैंसिल हो जाए। तो अगर सेम चार्ज डेंसिटी तो आई थिंक यहाँ पर जीरो आंसर आना चाहिए, जैसे जो कि आता भी है हमारे पास उसके रिंग के केस में। रिंग के चार्ज डेंसिटी लैम्डा, सेंटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, चीज एक ही है, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, अगर आपके पास कोई भी किस तरह का सिस्टम दिया गया, चाहे वो एक ट्रायंगल है, एक रिंग है, एक स्क्वायर है, same charge density lambda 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 lambda, सारी साइड्स ए है, सेंटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ दिया गया, क्या आएगा, जीरो। सिंपल है ना। तो काइंड ऑफ अगर सिमेट्रिक सिस्टम सोचो, हमने बोल दिया कि इसकी लैम्डा वन है, इसकी लैम्डा टू है, अब जीरो आएगा क्या? अब जीरो नहीं आएगा। अगर सेम है चार्ज डेंसिटी, सिमेट्रिक सिस्टम बन रहा है, तो सेंटर पे चार्ज डेंसिटी जीरो आएगी, सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो आएगा, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? रिंग के सेंटर पे क्या आ गया था हमारे पास, जीरो, ठीक। लेकिन रिंग के एक्सिस पे क्या आता था फॉर्मूला? हाँ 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 हाँ, electric field, electric field
Q X.
K Q X by R square power, कुछ कुछ ऐसे होता है। मैग्नेटिक फील्ड में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। मैग्नेटिक फील्ड में के की जगह mu naught by four pi था, है ना, और क्यू की जगह पर उसमें क्या था, आई, है ना, आर की जगह पर, सॉरी एक्स की जगह पर उसमें आर स्क्वायर था अगर याद हो उसमें, और नीचे यहाँ पर एक टू आ रहा था, R square plus X square पे पावर थ्री बाई टू आ रहा था, उसमें ये अंतर आता था थोड़ा सा, है ना, इसमें हमें याद रखना होता है। सिंपल, कोई दिक्कत? नोट कर लो। पांच दस फार्मूले एक साथ मैच मत कर दिया करो, समझ रहे हो, कि उसका भी इसी में घुसेड़ दिया, ये सब ध्यान रखा करो। क्या हो गया?
लिख लेना, ये वाला एक्सेस पे था, है ना, एक्सेस ऑफ रिंग।
सिंगल चार्ज डेंसिटीज में जीरो है।
क्या सिमिलर चार्ज डेंसिटी?
सिमेट्रिक सिस्टम्स में।
हाँ कह सकते हैं सिमेट्रिक सिस्टम्स में अगर सेम चार्ज डेंसिटी दी गई है सेंटर पे मैग्नेटिक सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आएगा, जीरो। अच्छा ये टू डी में भी वैलिड है, थ्री डी में भी वैलिड है, दोनों में है, है ना। थ्री डी में भी सेम चार्ज डेंसिटी सेंटर पे कितना आएगा, जीरो। अच्छा सॉलिड नॉन कंडक्टिंग स्फीयर अगर हो तो उसके सेंटर पे कितना आएगा,
जीरो। ऐसे
इसमें जीरो नहीं आता है, इसमें जीरो कंडक्टिंग में आएगा जीरो, सॉलिड नॉन कंडक्टिंग में जीरो नहीं आता शायद, नहीं आएगा, आएगा, एक सेकंड, उसमें जीरो नहीं आएगा, उसमें आपके पास आर की वैल्यू जीरो, हाँ जीरो आना चाहिए, जीरो आएगा, जीरो आएगा, आर जीरो रखोगे तो जीरो आएगा ना, सिंपल। अरे फॉर्मूला क्या होता है सॉलिड नॉन कंडक्टिंग का, rho R by three epsilon naught, याद है, rho R by three epsilon naught, R की वैल्यू जीरो होगी सेंटर पे तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो गया, जीरो, सिंपल। चले नोट हो गया, बहुत बढ़िया। अगली बात इसमें क्या करते हैं, इसमें कुछ बचा इलेक्ट्रिक फील्ड का सिस्टम्स में, वो, वो अभी हाँ प्रॉपर्टीज, इलेक्ट्रिक फील्ड पे चर्चा कर रहे हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड की properties. Electric field close loop बनाती नहीं बनाती है, और magnetic field, electric field lines positive से निकलती है नेगेटिव से, जाती कहां पर है, बहुत बढ़िया, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस क्या होता था, पॉजिटिव से निकलती हैं, ये पॉजिटिव है ना, और निगेटिव पे ये अलग अलग रखे हैं दोनों सिस्टम, ये नहीं पास में रखे हैं, अगर पास में रख दिए जाए तो ये प्लस क्यू ये माइनस क्यू है ना, तो यहां से निकलेंगी वहां से जाएंगी, कुछ कुछ डाइपोल वाला सिस्टम बन जाएगा हमारे पास, है ना, तो कुछ इस तरह से है। नहीं नहीं, अब देखो यार जो जा पाएंगी वही जाएंगी, है ना। अब अल्टीमेटली ना एक तरह से बोल सकते हैं कि जो ये वाली कहीं ना कहीं निकल रही है वो कहीं दूर क्लोज लूप बना के ना यहाँ पर, मतलब क्लोज लूप नहीं, यहाँ पे खत्म हो रही है, वो कर्व यहाँ पे खत्म हो रहा है, लूप नहीं है ये कर्व है सिंपल, ठीक है ना। तो सोचो ये वाली निकली इस तरह से तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आई, सारी नहीं मिल रही है बट एक तरह से।
सिंपल। तो ये हमारे पास फिगर किसके लिए होगा, जब प्लस क्यू और माइनस के डाइपोल के लिए बोल सकते हैं, है ना। डाइपोल क्या था हमारे पास, डाइपोल क्या था, सिंपल, मतलब दो फाइनाइट और हमारे पास opposite charges, equal and opposite charges होते हैं, वो एक फाइनाइट डिस्टेंस पे, एक छोटी डिस्टेंस पर रखे हुए होते हैं। सपोज दैट ये हमारे पास प्लस क्यू, ये हमारे पास माइनस क्यू, है ना, एक शॉर्ट डिस्टेंस पर। एग्जांपल डाइपोल का कोई example, S C L is a dipole, है ना, H C L, H positive C L negative होता है, केमिस्ट्री आती है ना, ठीक। तो इधर हो गया H positive C L negative. क्या ये डिस्टेंस बहुत कम होती है एक मॉलिक्यूल में, ये डिस्टेंस क्या बहुत कम होती है? आपने देखा होगा उसमें कुछ ten to power minus ten के आसपास कुछ आती है आंसर में, है ना, ten to power ten fifteen इस तरह, इस रेंज में आती है। इसी वजह से जो टर्म इस्तेमाल किया जाता है वो बोला जाता है शॉर्ट डिस्टेंस, शॉर्ट डिस्टेंस पे रखा है, that's why this is a dipole, simple. इसी वजह से हम डी को हमेशा निकल, सॉरी, इसमें जो भी डिस्टेंस हम मानते हैं, यहाँ पे डाइपोल मोमेंट अगर P is equal to Q D लिख रहे हैं तो डी को हम कुछ प्रूफ्स में नेग्लेक्ट करते हैं, अभी बात करेंगे उसकी, है ना। Dipole moment is a property of a dipole, है ना। प्रॉपर्टी होती है कि मतलब डाइपोल मोमेंट एक तरह से डाइपोल की स्ट्रेंथ को बता रहा है कि कितना डाइपोल, अब सोचो क्यू जितना ज्यादा होगा क्या डाइपोल उतना ही मजबूत होगा, डाइपोल मोमेंट। तो डाइपोल मोमेंट ना एक तरह से प्रॉपर्टी है डाइपोल की, जितना ज्यादा डाइपोल एक तरह से बताया जा रहा है कि क्या है तुम्हारे पास वास्तविकता में डाइपोल। अगर हमने डाइपोल मोमेंट तुम्हें दिया है तो उससे तुम्हें उस डाइपोल का एक आइडिया लग जाएगा कि क्या चार्ज हो सकता है, क्या सेपरेशन हो सकता है उनके बीच में, तो उस आइडिया देने के लिए सिंपल कि चार्ज और डिस्टेंस क्या है, बस
सर डिस्टेंस जितना ज़्यादा होगा डायपोल उतना ज़्यादा।
ज्यादा होगा, सिंपल डाइपोल मोमेंट, है ना, सिंपल दिख रहा, सीधा रिलेशन है, ठीक है, ओके। तो हम इसमें बात कर रहे थे, वापस एक बार फिर से आते हैं इस पे, तो पॉजिटिव से निकलती हैं, नेगेटिव पर जाती हैं, क्लोज लूप में एग्जिस्ट नहीं करती हैं, doesn't exist in, in close loop. अगली प्रॉपर्टी इंटरसेक्ट नहीं करती है ना, सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, इंटरसेक्ट नहीं करती हैं, सिंपल, इंटरसेक्ट नहीं करती है। मान लो आपको क्वेश्चन दिया गया है, सिंपल एक नंबर का सवाल बहुत आसानी से इसमें बन सकता है कि मान लो which of the following figures are incorrect या इज करेक्ट, ऐसे भी बोल सकते हैं, करेक्ट या इनकरेक्ट का दे सकता है, ठीक है। और एक चीज ध्यान रखना, जब भी हम लोग, अ, एग्जाम दे रहे होते हैं तो कभी भी पैनिक सिचुएशन में, अ, इस तरह की गलती मत करना कि करेक्ट को इनकरेक्ट और इनकरेक्ट को करेक्ट पढ़ लेना, सिंपल। क्योंकि कभी-कभी ऐसा बोल रहा होता है आपसे कि which of the following is correct, आप क्या कर देते हो, इनकरेक्ट वाला मार्क कर, कर देते हो, समझ रहे हो। तो बहुत केयरफुली, ये सिली मिस्टेक्स में आता है कि ये बहुत ज्यादा सिली मिस्टेक में आता है, ठीक है। तो मान लो हमारे पास एक क्वेश्चन दिया हुआ है इस तरह से कि which of the following is correct, correct figure for electric field, ठीक है, करेक्ट पूछ रहा है, ऑप्शन ए, सिंपल, ठीक।
हम्म, करेक्ट कौन से हैं?
है तो ये
ए बी सी तीनों करेक्ट है भाई, ए बी सी तीनों करेक्ट है। मल्टी, हमने कब बोला था कि मल्टीपल सेलेक्ट नहीं है? हम क्या अगर सोचो, अगर यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज रख दें तो क्या यहाँ से ओरिजिनेट नहीं हो सकती है? यहाँ पर एक नेगेटिव चार्ज रख दें तो क्या यहाँ पर आ, आ नहीं सकती है? ये नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ ऐसा, आपको ऐसा लग रहा होगा कि यहाँ पर, यहाँ पे आते इनसे, इन वाली से क्या लग रहा है कि नेगेटिव चार्ज है, और इन वाली को देख के क्या लग रहा है यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है। तो एक ही पॉइंट पर पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज एग्जिस्ट नहीं कर सकता। इसी वजह से मैंने सवाल दिया था ये। बात समझ आई? तो ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। कौन सा?
वो वाला।
ये वाला।
डायपोल कौन पास
तो लेकिन वास्तविकता में तो नहीं है ना ये,
दूसरे कर्व बना है
इसमें दिख रहा है क्या दोनों अलग अलग है, सेपरेट तो नहीं है, बिल्कुल एक ही पॉइंट पर है, तो एक ही पॉइंट पर तो नहीं होगा, कुछ ना कुछ सेपरेशन तो होगा।
वो टाइप करके क्या
तो वो दिखाना चाहिए ना, फिगर में दिखाएगा। यहाँ पे कट करती हुई दिख रही है, ओवरलैपिंग होगी तो आपको इस तरह का फिगर दिखेगा, इस तरह का, है ना। ये ऊपर ओवरलैपिंग का फिगर होता है, बट ये इंटरसेक्टिंग का फिगर है, ठीक है ना।
डायरेक्शन सर इसमें डायरेक्शन तो
हाँ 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 सही है। डायरेक्शन क्या है यहाँ पे? टेंजेंट अगर ये आ रही है तो डायरेक्शन क्या है इस पॉइंट पे, ये, इस पॉइंट पे ये, इस पॉइंट पे ये, इस पॉइंट पे ये, सही है।
क्लोज लूप में इलेक्ट्रिसिटी नहीं कोई कंजर्वेटिव प्रॉपर्टी।
एक तरह से बोल सकते हैं कि भाई electric field doesn't exist in a close loop, भाई electric field doesn't exist in a close loop. क्यों? मैंने बताया था, बिकॉज इलेक्ट्रिक फील्ड या electric force field is conservative force field, और कंजर्वेटिव फोर्स फील्ड कभी भी क्लोज लूप में एग्जिस्ट नहीं करते हैं। ध्यान रखना, ये ऑप्शन में हो सकता है, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन, देखो ये कॉन्सेप्चुअल सवाल है, पूछा जा सकता है एक नंबर में आपसे बहुत आसानी से कि भाई electric field doesn't exist in a close loop because it is a conservative force field. Simple, कोई दिक्कत? और ये टेंजेंट वाली प्रॉपर्टी भी याद रखनी कि टेंजेंट क्या करते हैं, अगर सपोज हमारे पास ये, ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड मान लिया, हाइपोथेटिकल, ठीक है ना, जनरली इस तरह की नहीं दिखेगी आपको, ठीक है। तो मान लो ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, हमें किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे बोल दिया जाए कि ए इस पॉइंट पे हमसे बताओ इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन क्या है, तो आपको करना क्या है, उस पॉइंट पर टेंजेंट खींच देना है, आपको डायरेक्शन मिल जाएगी। This is the direction of electric field. तो, तो सिंपल सी बात समझ भी आती है, आप खुद भी देखो इस पॉइंट पे खड़े होगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन आपको यही मिलेगी, सिंपल है ना। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज हो गई। अब बात करते हैं डाइपोल की, इसको नोट हो गया, जो भी नोट करना हो अगर थोड़ा बहुत हल्का फुल्का देख लो, बाकी चलते हैं फिर आगे। तो आज क्रिसमस का साफ कर दे।
ये वाली चौक बिल्कुल पाउडर लगती है, कुछ ज्यादा नहीं, ज्यादा चौक है भाई, इसमें ज्यादा पाउडर निकलता है, वो वाली सही थी। हैं? नहीं ये
दिखता बड़ी
हाँ दिखता बढ़िया है, इसी वजह से तो मंगाई थी। येलो वाली बोल रहे थे, येलो वाली तो ज्यादा बढ़िया दिखता है, लेकिन येलो वाला यहाँ पैकेट मिलता नहीं है, फिर ये वाली मंगा ली। चलो चलते हैं, क्या बात कर रहे थे? डाइपोल है, खड़िया भाई बड़ी तगड़ी दिखती है वो, जब एकदम चिकनी होती है ना चारों तरफ, थोड़ा मजा आता है उससे लिखने में। हमारे स्कूल में चलती थी। क्या चीज? डाइपोल है ना। डाइपोल क्या था? प्लस क्यू, इधर minus Q, simple, distance D. तो हमारे पास डाइपोल मोमेंट क्या है? Q into D, simple. Dipole moment vector scalar, vector, vector, dipole moment vector. क्या ये इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में? अपोजिट डायरेक्शन में, है ना। तो P is a vector quantity, यहाँ पे कैसे दिखाएंगे,
डी को सर सर आर आर आएगा
कौन सी डायरेक्शन? आर मतलब माइनस में आर प्लस में आर, माइनस में आर, है ना।
माइनस
सपोज दैट यहाँ पे आप प्लस, लेकिन डिपेंड करता है ये चार्जेस हमने किस तरह से लिए हुए हैं। लेकिन सोचो हमने निगेटिव से पॉजिटिव होगा, बट सोचो अगर हमने यहाँ पे तुम्हारा, हाँ इस वाले में तो माइनस आर आएगा, है ना, क्योंकि यहाँ पे ये डायरेक्शन होगी डी की, सॉरी इसकी, और यहाँ पर अगर हम ओरिजिन ले रहे हैं इस सिस्टम के लिए, सोचो आर किधर है, आर तो इधर है ना, रेडियस डिस्टेंस, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम आर कैप लिख रहे हैं तो माइनस साइन के साथ आएगा। बात समझ आई क्या किया? डिस्टेंस इधर जा रहे हैं बट डाइपोल मोमेंट इधर है, तो इस तरह से माइनस साइन, सिंपल। तो is it, it is a vector quantity, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड की अपोजिट होता है, चीज ध्यान रखनी है, opposite to, to electric field, ठीक है।
सर वो डी का ही वही दिया जाता है।
हाँ नहीं, नहीं वो डिपेंड कैलकुलेशन आपको दिखता होगा कहीं कहीं बुक्स में या कहीं कहीं क्लास में आपको इस तरह से बताया जाता होगा कि ये हमारे पास अगर माइनस क्यू, ये हमारे पास प्लस क्यू, और इसको हम generally, uh, two D, two L, two L, two, uh, two L या टू डी इस तरह से मान लेते हैं कैलकुलेशन आसान करने के लिए। प्रूफ जब आप करते हो तो आप डिस्टेंस कहाँ, आर कहाँ से नापते हो, यहाँ से। सपोज आपको एक्सियल पोजीशन पे इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करना है तो आर कहाँ से नापोगे, यहाँ से आर लेते हैं। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के लिए ये आर होता है, यहाँ पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना होता है, है ना। तो इस वजह से, ताकि आप सोचो जब आप डी मानते हो तो आपको D by two, D by two करना पड़ता है, बट जब आप टू एल मान ले रहे हो तो टू एल में क्या होगा, एल एल, तो कैलकुलेशन आसान हो जाती है, ठीक है। आप जो चाहो, जो भी आपको आसान लगे उससे आप कर सकते हो, ठीक है। फिर हमने बात करी इलेक्ट्रिक फील्ड दो पॉइंट पे हमने कैलकुलेट करना है, एक्सियल पॉइंट और परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। एक्सियल पॉइंट पे कितना आता है?
एक्सियल पॉइंट पे
चार
two K P by R cube, two K P, हाँ हाँ वो K P by R cube था, है ना, two K P by R obviously short dipole के लिए, ठीक है ना। और E perpendicular bisector minus, minus एक साइन आएगा, याद करो, क्योंकि यहाँ पर क्या है, सपोज ये माइनस क्यू रखा है, ये प्लस क्यू रखा है, तो इसी डायरेक्शन में आ रहा था, याद है, और इधर अपोजिट डायरेक्शन में है ना, तो अपोजिट के लिए ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है ना, यहाँ पे क्या आ जाएगा minus K P by R cube. Simple vector मैंने दिखा दिया इसी तरह से। हाँ वो माइनस, ऑब्वियसली माइनस साइन सिर्फ डायरेक्शन दिखा रहा है ना, माइनस साइन, बाकी हमने प्रूफ तो ये किया था ना केपी बाई आर क्यूब का, सिंपल। अच्छा, और पोटेंशियल या जनरल पॉइंट पे क्या
सर ये एक्सियल पॉइंट सर मतलब जो एक दूसरे पॉइंट में तो
ट्वाइस टाइम्स है, हाँ तो वो पूछ सकता है आपसे कि प्रूव दैट, सपोज क्वेश्चन आ गया कि prove that, uh, axial point is twice of perpendicular bisector electric field, simple. तो अपन कर सकते हैं क्योंकि दोनों की निकालो, रिलेशन दिखा दो, सिंपल। क्या रिलेशन आ जाएगा हमारे पास, E axial is equal to two into electric field perpendicular bisector. क्या माइनस भी आएगा? देखा जाए तो अगर मैग्नीट्यूड वाइज देखा जाए तो नहीं आएगा, लेकिन अगर साइन वाइज डायरेक्शन वाइज देखा जाए तो माइनस साइन आएगा, क्योंकि वो उस तरफ होता है और ये इस तरफ होता है, ठीक है। तो अगर हम वेक्टर लगा रहे हैं तो माइनस साइन लगाना जरूरी है, सिंपल। और वेक्टर नहीं लगा रहे हैं तो नॉर्मली आप टू लिख सकते हो, सिंपल। पोटेंशियल की चर्चा करी थी हमने डाइपोल में, हाँ तो इस पर पोटेंशियल कर लें, इसी में, इसी में, वो अगले चैप्टर की बात नहीं कर रहे, इसी चैप्टर की बात कर रहे हैं कि पोटेंशियल, अच्छा वो बाद में कर लेंगे, तो फिर पोटेंशियल कैलकुलेट कराएँगे, ठीक है ना, अगले वाले चैप्टर में कर लेंगे potential due to a dipole.
टॉर्क
Formula वैसे क्या है याद हो अगर, potential on the axis of a dipole
K P upon R
KP by R square. Potential at the axis क्या आया था, KP by, sorry KP by R square. Vector लिखेंगे स्केलर लिखेंगे, scalar, vector is scalar quantity. और परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे जीरो, है ना, सिंपल। फिर इसके बाद बात करते हैं टॉर्क। टॉर्क का फॉर्मूला क्या था हमारे पास, हाँ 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 इसमें, इसमें परपेंडिकुलर, सपोज दैट हमने एक,
E from
याद है ये figure, minus Q plus Q, है ना, इस पे फोर्स लग रहा है, ये हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड इधर था तो इधर आ रहा है हमारे पास फोर्स इस पे, और इधर आ रहा है इस पे, कपल टॉर्क लगता है तो इस तरह से घूम जाता है। जब घूमता है तो टॉर्क आएगा, टॉर्क का फॉर्मूला पी क्रॉस या पीई साइन थीटा। यहीं तक बात थी, और कुछ बचा इस चैप्टर में याद कर लो।
क्रॉस
गॉस लॉ इसी में था, सेकंड, सेकंड चैप्टर में इसी में था, गॉस लॉ इसी चैप्टर में, हाँ इसी चैप्टर में, इस, इसको नोट कर फिर बात करते हैं। फ्लक्स एंड गॉस लॉ, वो मैंने पोटेंशियल अलग तरीके से कराया था, बट एनसीईआरटी के हिसाब से अलग तरीके से है।
सर ये जो टॉर्क वाला है उसको हम लोग निकालते हैं फोर्स एफ
हाँ हाँ, एफ क्रॉस डी से, आर क्रॉस एफ से, एफ क्रॉस आर नहीं, आर क्रॉस एफ।
इस आर क्रॉस एफ से निकालते हैं, उसमें वो आर एफ साइन थीटा हो जाएगा।
हाँ,
उसके बाद सर उसको
फोर्स क्या है, क्यू ई, हाँ आर क्या है, डी,
यस
तो Q E D sine theta, Q D क्या होगा, P, P E sine theta, और पी ई साइन थीटा मतलब पी क्रॉस ई। देखो यार टॉर्क जब तो इसको करने के कई तरीके होते हैं, ध्यान ध्यान देना जरा। सपोज दैट हमारे पास ये था, इस तरह से डाइपोल था, ध्यान से देखना इधर, ये प्लस क्यू, ये माइनस क्यू, ठीक। टॉर्क की जब भी बात करी जाती है तो टॉर्क अबाउट अ पॉइंट निकालते हैं या टॉर्क अबाउट एक्सिस निकालते हैं, ठीक है। तो सपोज दैट आप इस पॉइंट पे खड़े हो, या पर एक रॉड ले लेते हैं सिंपल, हमारा डंडा कहाँ है, कोई खा गया क्या सर, तुम लोग डंडा चोर कर लेते हो क्या? अच्छा ये रखा, ये रखा, ये रखा, मिल गया। ये देखो सपोज दैट हमारे पास ये रॉड थी, है ना, ध्यान से देखना कि ये एक पॉइंट माइनस क्यू, ये पॉइंट प्लस क्यू, दोनों पे फोर्स लग रहा है, एक पे लग रहा है इधर की तरफ, एक पे लग रहा है इधर की तरफ, तो ये ऐसे करके घूम जाएगा, ठीक। अब जब भी हम टॉर्क कैलकुलेट कर रहे हैं तो टॉर्क अबाउट अ पॉइंट या टॉर्क अबाउट एक्सिस बोलते हैं, ठीक है। तो हम सपोज दैट इस एक्सिस के अबाउट कैलकुलेट करें या इस एक्सिस के अबाउट कैलकुलेट करें, टॉर्क का फार्मूला, बेसिक फार्मूला क्या होता है, tau is equal to R cross F, R cross F, R is the distance, F is the force, कहां से, एक्सिस से, ठीक है। सपोज दैट आप यहां पर एक्सिस सेलेक्ट कर रहे हो, ठीक, तो एक फोर्स यहां लग रहा है, एक फोर्स यहां लग रहा है, दिख रहा है, फोर्स दिख रहा है, एक इधर एक इधर। ये अगर टोटल डिस्टेंस डी थी तो यहां से यहां तक की डिस्टेंस कितनी हो गई, डी बाई टू, सिंपल, और ये भी डी बाई टू। तो क्या क्यूई फोर्स लगा डी बाई टू डिस्टेंस पे इधर, और क्यूई फोर्स लगा डी बाई टू डिस्टेंस पर इधर, तो टोटल कितना हो गया, टू क्यू ई डी, थीटा अगर है साइन थीटा, सिंपल, तो two Q E D by two sine theta, Q E इधर की तरफ थीटा एंगल है दोनों में, ठीक है, तो क्यू ई सॉरी हाँ Q E into D by two sine theta इधर, Q E into D by two sine theta इधर, तो टोटल, टोटल कितना हो गया, ट्वाइस ऑफ इट, है ना। क्या टू ने टू को मार दिया, Q into D P, P E sine theta, और पी ई साइन थीटा मतलब पी क्रॉस ई, सिंपल। अब सपोज हम इस पॉइंट के अबाउट निकालना चाह रहे हैं, इस पॉइंट के अबाउट, इस पॉइंट से इस पॉइंट की दूरी कितनी है, डी, डी, यहां से यहां तक की टोटल दूरी कितनी है, डी, और फोर्स कितना लग रहा है, क्यू ई, तो टोटल वो कितना हो गया टॉर्क, क्यू ई, पेन रुक दिया करो ना थोड़ी देर, टाइम देते ना नोट करने का, तो Q E sine theta, Q E D sine theta, Q E D sine theta, और इस वाले फोर्स के लिए हाँ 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 यहां से इस पॉइंट की डिस्टेंस तो जीरो है ना, इस पॉइंट के अबाउट निकाल रहे हैं और इसी पॉइंट पर फोर्स लग रहा है, तो आर की वैल्यू जीरो इसी पॉइंट पर, तो इस वाले का टॉर्क कितना हो गया जीरो, तो आया क्या Q E D sine theta, क्या सेम यही चीज आएगी Q E D sine theta, torque क्या आएगा पी क्रॉस ई। तो आप चाहें जिस भी पॉइंट के अबाउट टॉर्क निकालो, टॉर्क सेम आता है, सिंपल चीज ध्यान रखने वाली है। चले आगे।
हाँ
इसमें सर मतलब डी सर ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस माने सर ये ट्वेल्व डाइपोल की बजाय माने तो डी निकाल एफ क्रॉस डी जो परपेंडिकुलर होता है वो, और तो सर इस डी निकालने के लिए साइन थीटा का फॉर्मूला लगाया तो बता
हाँ ठीक है, हम्म हम्म हम्म, ध्यान सुनो मेरी बात, जब हम आर क्रॉस एफ या आर क्रॉस डी लिखते हैं, सॉरी आर क्रॉस एफ जब लिख रहे हैं, ध्यान से देखना इधर, ये क्या था, आर क्रॉस एफ था, फिर आपने इसको लिखा R F sine theta, R F sine theta, या इसको ऐसे लिख सकते हैं R sine theta into F, सही है, या R into F sine theta, बात तो एक ही है, कैलकुलेशन वाइज सही है। तो वास्तविकता में this force is the perpendicular component of QE. नहीं आया, देखना ध्यान से, ये क्यूई लग रहा था सिंपल, और ये एंगल थीटा था, ठीक। तो QE sine theta, sorry QE cos theta इधर आएगा और क्यूई साइन थीटा इधर आएगा। तो this is the perpendicular component, QE sine theta या एफ साइन थीटा। तो वास्तविकता में आप चाहे परपेंडिकुलर कंपोनेंट ऑफ फोर्स का मल्टीप्लाई आर से कराओ, चाहे आप परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेके उसको फोर्स से मल्टीप्लाई करो। परपेंडिकुलर डिस्टेंस मतलब ये वाली डिस्टेंस, तो अगर ये आर है, ये थीटा है, तो क्या ये आर साइन थीटा आ जाएगी? तो बात तो है कि आप आर साइन थीटा का मल्टीप्लाई एफ में कराओ या एफ साइन थीटा का मल्टीप्लाई आर में कराओ, आंसर सेम आएगा। आप आर का परपेंडिकुलर कंपोनेंट ले लो चाहे फोर्स का परपेंडिकुलर कंपोनेंट ले लो, मतलब सेम है दोनों का। क्लियर है? बहुत बढ़िया। अब चलते हैं गॉस लॉ की तरफ या फ्लक्स की तरफ, ठीक है। चले, बहुत बढ़िया। नोट करना है इसमें कुछ हो गया, देख लो जो भी करना हो।
इसी का ही पार्ट है।
हम्म, उसी का था,
हो गया।
हो गया, साफ कर दे।
सर है
दो साइन थीटा
सर जो ये कम वो होता है इसका प्रूफ, इसमें सर दो साइन थीटा आता है, एक से सर क्यू क्रॉस ट्वेल्व हो जाता है जो कि पी डाइपोल मोमेंट हो जाता है।
नहीं, यही है, कंफ्यूज हो रहे हो शायद तुम। हमने बिल्कुल तुम्हें बेसिक बताया है, यही बेसिक है।
पर सर जो डायपोल मोमेंट होता है वो तो क्यू क्रॉस ही होता है, क्यू क्रॉस टू सर उसमें क्यू डी साइन थीटा हो जाएगा।
हम्म, इसमें Q जो है तुम्हारे पास D है, दोनों सेम ही डायरेक्शन में तो है, तो डाइपोल मोमेंट तो डायरेक्टली Q E ही, सॉरी क्यू डी ही लिख लेंगे ना इसमें। इसमें कौन सा अलग अलग डायरेक्शन में डाइपोल मोमेंट है और डिस्टेंस है, समझ रहे हो ना? सिंपल, साफ कर देना। आज मौसम कुछ गर्म लग रहा है क्या? मेरे को लग रही गर्मी। हाँ, रिवीजन में खाला फुल एनर्जी चाहिए होती है।
हाँ भाई क्या हो गया, हाँ ठीक है, गॉस लॉ फ्लक्स की बात करते हैं उससे पहले, है ना।
One sorry.
इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है? Electric flux simple, number of field lines passing through unit cross sectional area. तो फ्लक्स इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है ना, phi is equal to E dot A या ई ए, क्लियर है, है ना। फ्लक्स के हमने जनरल जनरल सवाल किए थे, जहाँ आपने इस तरह का सरफेस लिया था, है ना, इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड लिया था, है ना, याद है। इसके हमने रेडियस देते थे 20 सेंटीमीटर, इलेक्ट्रिक फील्ड देते थे समथिंग, फिर आपको ये फॉर्मूला लगा के डायरेक्टली कैलकुलेट करना होता था। तो what is theta here? Theta is the angle between, हाँ, एरिया, एरिया वेक्टर। एरिया वेक्टर कहाँ आता है? सपोज दैट ये हमारे पास सरफेस है तो एरिया किधर आएगा? ये वाला, है ना, ये एरिया होता है। सपोज दैट ये सरफेस है तो एरिया ये आएगा, सिंपल। तो एरिया वेक्टर का हमेशा ध्यान रखना है। तो इसमें एरिया वेक्टर हमारे पास अगर ये आ रहा है तो this is the angle which is theta, है ना, सिंपल। एरिया वेक्टर ध्यान रखना किस डायरेक्शन में आता है। ओपन सरफेसेस के लिए हमेशा कि आप किसी भी डायरेक्शन में ले सकते हो। सपोज हमारे पास एक ओपन सरफेस है,
माइनस का है।
है? सुनो तो ध्यान से, ये ओपन सरफेस है, क्लोज तो नहीं ना। ओपन सरफेस के लिए आप चाहे ये लो चाहे ये लो, सेम आएगा, सिंपल।
E D S sine theta क्या
कंपोनेंट, कंपोनेंट छोटा सा component in the, in this region, simple. अभी उसी की बात करेंगे, सिंपल। और क्लोज सरफेस के लिए मैंने बात करी थी क्या क्लोज सरफेस के लिए? परपेंडिकुलर, हमेशा आउटवर्ड। सपोज हमारे पास एक ये स्फीयर है, तो स्फीयर के लिए अगर हमें दिखाना है कि what is the direction of area area element, तो किधर आएगा? बाहर की तरफ, perpendicular, simple, this is the area. हाँ, जहां पर हमें निकालना है, जहां पर हमें चाहिए, सिंपल। अच्छा, फिर हमने बात करी गॉस लॉ की, देखना ध्यान से, गॉस लॉ, हाँ ये कर लो पहले। गॉस लॉ क्या था?
सर नाम
कि ये क्लोज लूप के लिए था, क्लोज सरफेस के लिए था? क्लोज सरफेस के लिए था, है ना। क्या गॉस लॉ हर जगह वैलिड था? हाँ हाँ हाँ, वैलिड हर जगह था, बट अप्लाई हम सिमेट्रिक सिस्टम्स के लिए करते थे, ठीक है ना। तो मान लो हमारे पास ये कुछ चार्जेस थे Q one, Q two, plus Q one plus Q two minus Q three, इस तरह से दिया था। फिर हमने यहाँ से क्लोज सरफेस बनाई थी, इससे पास होने वाला टोटल फ्लक्स जो था phi E, that is equal to total charge inside by है ना, सिंपल यही था हमारे पास। फिर हम इसका दूसरा फॉर्म इस तरह से लिखते थे कि for close loop close integral E dot D A is equal to Q in by, ये भी तो फ्लक्स ही लिखा हुआ है, but flux passing through a unit area. हमने एक छोटे से यूनिट एरिया से फ्लक्स निकाला और उसका हमने इंटीग्रेशन किया for the complete surface, close surface. ये क्या बता रहा है, क्लोज सरफेस के लिए integration that is equal to Q in by epsilon naught. फिर हमने याद करो यहाँ पर चार्ज की ना डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू हमारे पास या, याद है आपको चार्ज डेंसिटीज होती थी, linear charge density, surface charge density, volume charge density, है ना, lambda sigma, lambda sigma rho, है ना। तो लैम्डा की वैल्यू क्या थी हमारे पास, या क्यू बाई एल या डी क्यू बाई, हम अगर शॉर्ट के लिए लिखें तो D Q by D L, ये D Q by D A और ये वाला डी क्यू बाई
lambda D rho D rho D sigma हो जाएगा।
क्या, नहीं भाई वो तो जब भी आप चार्ज डेंसिटी डिफाइन कर रहे हो तो एक टोटल सरफेस के लिए डिफाइन करते हो, समझ रहे हो आप। ये नहीं है कि एक पर्टिकुलर पॉइंट के लिए डिफाइन कर रहे हो। अब जनरली अगर हम यूनिफॉर्म चार्ज डेंसिटी है तो पूरी सरफेस के लिए डिफाइन कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। अच्छा, अब क्या था हमारे पास, जब इसमें रखते थे डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम्स हमने कैलकुलेट किए थे। फिर हमने याद करो जो इनफाइनाइट वायर था, याद है इनफाइनाइट वायर की वजह से गॉस लॉ वाला प्रूफ किया था। गॉस लॉ की वजह से जो इनफाइनाइट वायर था उसमें हम इलेक्ट्रिक फील्ड बनाते थे, निकालते थे। सपोज दैट ये वायर था, है ना, इनफाइनाइट वायर था,
हाँ सर कल बना
है ना। नहीं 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 नहीं, यहाँ सर्कल नहीं आया, हम बनाएंगे सिलेंडर, सिलेंडर सर्कल बनाते थे एम्पियर सर्किटल लॉ में, रॉड रॉड इनफाइनाइट रॉड, है ना। ये हमने बनाया गॉसियन सरफेस, याद है, ऐसे करते थे। फिर इस पॉइंट पर ये हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड था और ये एरिया था तो 90 डिग्री आता था, है ना। यहाँ पर ये इलेक्ट्रिक फील्ड और ये एरिया 90 डिग्री, बट इस सरफेस के लिए हम निकालते थे तो करते थे close integral E dot D is equal to Q in by epsilon naught. तो हमारे पास आता था ई, एरिया कितना है इसका, two pi R L, cylinder है, two pi R L is equal to Q in, Q in कितना है इसके अंदर, लैम्डा इनटू इसकी लेंथ, लेंथ कितनी है एल, है ना, यही था, अपॉन एप्सिलॉन नॉट।
हाँ।
एल से एल कैंसिल होता था, हमारे पास क्या आता था, E is equal to lambda by two pi epsilon naught R, या अगर हम टू का मल्टीप्लाई कराते थे तो one by four pi epsilon naught क्या हो जाता था, के, तो आ जाता था टू के लैम्डा बाई आर. तो ये प्रूफ भी हो जाता था यहाँ से आसानी से, याद है, कराए थे सारे प्रूफ। इसके बाद हमने इसमें स्फीयर्स की बातें करी थी, स्फीयर्स की बहुत लंबी चर्चा चली थी।
Solid
सॉलिड एंगल, सॉलिड एंगल क्या था हमारे पास, हाँ अच्छा याद दिलाया। सॉलिड एंगल क्या था, थ्री डी वाला एंगल, है ना, थ्री डी वाला एंगल क्या था हमारे पास, D omega is equal to, या आप किसी भी ओमेगा से दिखा सकते हो, है ना, D A cos theta by R square. ये था हमारे पास सॉलिड एंगल का फॉर्मूला। हालांकि इतना ज्यादा पूछा जाने वाला सवाल नहीं, बट फिर भी पूछा जाए तो अपने को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, है ना। क्या फोर पाई आता था, इसका टोटल सॉलिड एंगल कितना आता था, ओमेगा की वैल्यू कितनी थी, फोर पाई, है ना।
फोर फाइव
चले आगे स्फीयर्स की तरफ, कुछ नोट करना है इसमें।
आज फिर कौन कौन नहीं नहा के आया है? कैसा मैं सही से बताना एकदम कि मैं नहाया आज? चल झूठी,
तो जब आपको ही बता था पूछो।
क्योंकि आज मैंने भी नहीं नहाया है।
संडे को
भाई दो दिन ज- लगातार नहा लिए थे ना, तब लगा फिर कैसे आज तीसरे दिन लगा आया ऐसा तो सेव वाटर। बहुत बढ़िया।
धूप में कह देने की पानी के नाम गर्म
<laughs> मम्मियों के पास आर्ग्यूमेंट बड़ा अच्छा होता है। तुमने यार भूलते बड़ी जल्दी हो। कितने नंबर बना टेस्ट में?
हाँ।
कट- कटा का है नंबर?
तो वाले में ऐड करना।
और बस सिंपल, सबसे आसान प्रूफ था वो। इसमें आई रेसिस्टेंस कहाँ से आ गया इसमें? इसमें रेसिस्टेंस रखने की आवश्यकता थी? आपको डायरेक्टली ऐड करनी थी capacitance. C equivalent V is equal to C one V plus C two V, V से वी कट जाता, C equivalent is equal to C one plus C two. तीन लाइन का प्रूफ था केवल। याद ही नहीं ना, समस्या ये ना, revise नहीं करेंगे। साफ कर देना। स्फीयर्स कितने टाइप के बताए थे? हैं? चार टाइप के, चार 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 भाई, याद है कौन कौन सा? चार थे ना। या तो हमारे पास हॉलो होता है या सॉलिड होता है। हॉलो में भी दो टाइप, सॉलिड में भी दो टाइप। हॉलो में कंडक्टिंग नॉन कंडक्टिंग, सॉलिड में कंडक्टिंग नॉन कंडक्टिंग। तीन एक टाइप के थे। स्फीयर्स में है ना, hollow conducting, hollow non conducting, solid conducting, solid non conducting. क्या ये तीनों एक टाइप के होते थे? ये तीनों एक टाइप के होते थे और ये वाला अलग होता था। यहाँ पे जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन आता था वो सरफेस पे अंदर, सरफेस पे, सरफेस पे, सरफेस पे, और इसमें अंदर, है ना, सरफेस पे चार्ज रहता था इसमें सारा। ऐसी गलतियों पे पाप लगता है, पता क्या आ जाएगा, plus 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 plus, सारा अगर जो भी पॉजिटिवली चार्ज है तो हमारे पास सिंपली इस तरह से आ जाता है, ठीक है। इसके लिए, इसके लिए हमने इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल सबकी कैलकुलेशन करी थी, याद है क्या आता था, कुछ याद है?
फिर
अभी आज पोटेंशियल की कैलकुलेशन नहीं करेंगे क्योंकि पोटेंशियल अगले इस चैप्टर में आएगा, तो उसकी जब कैलकुलेशन अगले चैप्टर में ही करेंगे, है ना। इसका, इसमें अंदर कितना आता था, है ना। कंडक्टर्स की प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट थी, कंडक्टर्स के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा जीरो होता है, और, अ, इंसुलेटर में ऐसा कुछ प्रॉपर्टी थी क्या?
फिर सरफेस पे आना।
सरफेस पर रहता सारा चार्ज, इंसुलेटर में कहीं भी हो सकता है, सिंपल, जहां डालोगे वहीं रहेगा, है ना। इसमें एक प्रॉपर्टी और थी कि electric field lines are always perpendicular to the surface, है ना, याद है। और इसमें ऐसा कुछ नहीं था, है ना। तो इसके बहुत सारे फिगर्स भी मैंने बनवाए थे, है ना, याद है। इस पहले इलेक्ट्रिक फील्ड की बात कर लेते हैं। ई इन हमारे पास जीरो और E out K Q by R square, है ना। इसके लिए ई इन अभी बताया था, अभी बताया था, अभी बताया था,
You are by
याद रखना पड़ता है भाई। Rho R by three epsilon naught, और बाहर सेम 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 बाहर बाहर तो चार्ज, अरे दीदी सरफेस पे चार्ज तो रहेगा रहेगा, उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड तो बाहर आएगा आएगा, है ना। तो ई आउट क्या जाता है इसमें, K Q by R square. इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ याद है,
एक पहाड़ टाइप है।
याद है? तो पहाड़ बनता था इसमें नहीं, यहां से यहां तक जीरो, यहां पे आर, फिर यहां से एस से, और इसमें, इसमें पहाड़ बनता था, है ना, ई आर, और ये यहाँ पे याद है। अच्छा पोटेंशियल एनर्जी याद है क्या? पोटेंशियल चलो अगले, अगले चैप्टर में हो तो ठीक है, उसकी चर्चा अगले चैप्टर में ही करेंगे। सिंपल। और कुछ बचा इसमें? पोटेंशियल एंड पोटेंशियल एनर्जी अगले चैप्टर में करेंगे कैपेसिटेंस के साथ में, वो अगले चैप्टर में, है ना। ई तो लिखा है, अरे वो मेरा स्टाइलिस्ट ही है, कड़क है।
शादियों का सीजन खत्म हो गया क्या?
नहीं आएगा फिर से
कर रहे हो क्या? कर रहे हो क्या फेब में?
देखा। यस। नहीं।
एवरेज। मेरे को ज़्यादा गर्म ठीक भी नहीं लगती, वो जल जाती है। ठीक है, और कोई दिक्कत, कोई डाउट इसमें, कुछ पूछना है? शर्माओ नहीं, पूछ लो।
बारिश हो गया नोटिफिकेशन आई।
कहे हाँ, हाई अलर्ट है क्या? चले फिर बंद, ठीक है चलो। हाँ।
यस।